ये आकाश्वाणी का दिल्ली केंद्र है। आज हम आपको एक शुरुती नाटक सुनवा रही हैं जिसका शीरशक है आत्मजा। इस नाटक को लिखा और सुरबध किया है अबढ़ना चौधरी ने और निर्देशक है श्री कृष्ण। तो लीजी सुनिए नाटक आत्मजा। आज जो कहानी हम आपको सुना रहे हैं वो कहानी है एक नारी की समय के साथ उसके बदलने की जिंदगी में टिके रहने के लिए उसके संगहर्श की। ये कहानी है माधुरी लता की जो प्रतीक है एक आम नारी की। इस कहानी की शुरुवात हुई आज से 70-75 साल पहले। मेरा बचपन भी था कलकत्य की एक बहुत पुरानी हवेली में जो मेरे दादा जी ने बनवाई थी। घर के सामने के आंगन में हम लोग खिला करते थे। मा और बड़ी चाची बड़ी बड़ी थालियों में अचार सुखाया करते थी। याद है बड़ी चाची की दाथ। खबरदार अचार को हाथ नहीं लगाना। पांच बहनों में मैं थी सबसे छोटी। मेरी बड़ी दिदिया कोई भी स्कूल नहीं जाते थी। दिन भार घर में बैठकर सिलाई बुनाई करती रहती थी। और मैं धूप में बैठकर पहाड़े याद करती थी। मजली दिदी बहुत सुंदर गाती थी। लेकिन उस्ताद रखके गाना सिखना हमारे खर में कोई सोच भी ने सकता था। एक बार बात चली थी लेकिन याद है पिता जीने बहुत नाटा था। याद है पड़ोस की जगत चाचा को गाना गाने का बहुत शौक था। उनके घर में समय समय पर गाने की महफिल हुआ करती थी। बहुत बार देखा कि मजली दिदी खिरकी खोल कर मुहित होकर गाना सुन रही है। मानो की सपने में हो। बड़ी चाची को ये गाना बजाना बहुत नापसंद था। जैसे उनका महफिल शुरू होती थी वैसे उनका चिल्लाना भी शुरू होता था। घर को कोठा बना डाला इन दोगोंने। घर आने दो देवर जी को आज। फिर देखती हूँ मैं। और भस मजली दीदी का वो सपना तूट जाता था। भाया मेट्रोपॉलिटन स्कूल में पढ़ते थे। शाम को भाया को पढ़ाने के लिए गुरुचरन चाचा आते थे। मैं दूसरे कमरे से देखती रहती थी। उस कमरे में घुचने की हिम्मत नहीं होती थी। एक दिन साहस बटोर के मैंने मा को बोल ही दिया। मुझे भी स्कूल जाना है मा। जल्दी से मा ने मेरे मूँ पर हाथ रख दिया और फुसफुसा कर कहा जूप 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 ऐसे नहीं बोलते बिटा। पर ना जाने कैसे। बड़ी चाची को ये बात पता चली गई। उस दिन शाम को आंगर में बैठकर मा से पूछी बै बात जाने के लिए उसे पड़ने के बाद मुझे पदा चला कि किताब पढ़ के कितना आनन्द मिल सकता है। बढ़ना था, मुझे और पढ़ना था। उस दिन बहुत बारिश हो रहे थी। मैं पलंग पर बैठकर अपने ही खयालों में खोई, अपनी फ्रॉक को उंगली में लपेट रही थी। मा के बाल बना रही थी बिमला। मा ने पुछा, कर मिश्या जी के घर क्या हुआ ठाड़ है बिमला। तुमको मालू नहीं क्या। उनके घर के छोटी बेटी माल थी। पर उसके लड़के के साथ भाग गई। भाईया आए। उन्होंने कहा, मा कल मधु को स्कूल में दाखला कराने ले जाओंगा। टीचर से मेरी बात हो गई है। माने कहा, मधु को, शे कूल, पिता जी शे बाट की। पिता जी को सिर्फ एक दस्तखत करना है। वो मैं रात को खाने पर समझा दूँगा। तुम चिंता मत करो। तुम सिर्फ कल सुबह दस बजे मधु को नहला कर साफ सुत्रा कपड़े पहना कर तयार रखना। खुशी के मारे मेरी सांस रुप कर फिर से चलने लगी। मैं बढ़ूँगी, मैं आके बढ़ूँगी। स्कूल की बातें मुझे बहुत याद आती है। गनित के शिक्षी का सुष्मा दीदी क्लास में जियोमेट्री का फर्मुला समझाते वक्त जैसे ही बोलती थी A.C.E.B.C. तब ही क्रिश्ना पीछे से बोल उठती थी हसी तो फसी। सारा क्लास हसी से लोट पोट हो जाता था। एक बार रेनुका दीदी राज तंतर समझाते हुए डायस पर चड़के हाथ आस्मान की ओर उठाकर चिला के बोल उठी थी सोचो कि मैं राजा और तुम सब मेरी प्रजा और कहते कहते ही अपना संतुलन खोके गिर पड़ी सामने वाली कातार में बैटे हुए स्टूडेंट्स के ऊपर क्लास में हलचल मज गई तब ही पीछे से किसी ने आवाज लगाई और राजा का पत्र हुआ याद आती है भुगोल की सिक्षी का निलिमा दिदी क्लास में आते ही बोल पढ़ती थी आवाज नीचे करो नीचे करो तब ही हम सब डेस्क के नीचे गुश जाते थे और हमारी बाते चालू रहती थी हमारी प्रिंसिपल सर्जु दिदी का फेयरवल फांक्शन था के तयार दिदी ने बोलना शुरू किया आज जहां ये स्कूल बिल्डिंग खड़ी है 35 साल पहले वहां सिर्फ एक लैटरिन थी पूरा हॉल हसी से फट पड़ा पल में वो दुखी माहॉल हसी के माहॉल में बदल गया ऐसे ही हसते खेलते और सीखते वो चन्द साल कैसे बीद गये पता ही नहीं चला स्कूल से लोटते वक्त रस्ते में पहली बार मैंने उनको देखा था लक्षबन की दुकान के सामने दोस्तों के साथ गप लड़ाते थे वो मेरा बिनाकरा लक्षबन के दुकान आना जाना बढ़ गया जब मैं फालगुनी के घर के सामने पहुँचती थी तब मेरी चाल धीनी बढ़ जाती थी उनकी छोटी छोटी बातें जैसे कौन अच्छा गाना गाते हैं, किशोर कुमर या महमद रफी, यह तो क्रिकेट में हजारे की बैटिंग अच्छी है, या मनकर की, यहीं सब बातें कानों में आती रहती थी, पता नहीं, एक सोला साल की सहे में सी खबराई सी लड़की, क्यों रोज दुकान में बार बार आती है, यह शेखर ने देखा या नहीं, अरे मैं तो यह बता ना भूली गई, कि उनका नाम शेखर था, शेखर सिना, भाया से पता चला था उनका नाम, शायद यह बात मुझी कभी पता ही नहीं चलती, अगर मा और बड़ी चाची काशी जाने की जिद नहीं करती बाबुजी के पास, हम सब जाएंगे, भाया जाएंगे हमारे साथ, बाबुजी को ऑफिस से चुटी नहीं मिली, इसलिए वो जा नहीं सकेंगे, हम लोगों को भी स्कूल में चुट्टी करनी पड़ेगी, इस बात को किसी ने एहमेत ही नहीं दी, काशी मतलब पूरा एक हफ़ता पूरा एक हफ़ता मैं शेखर को देखने ही पाऊंगी ये बात मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रहे थी लेकिन कोई चारा नहीं था, जाना ही पड़ेगा हम हावणा स्टेशन पहुचे लोगों की हलचल, चाइगरम की आवाज, माईक की खोशना और खाली जगा ठोणकर अपने सीट में बैठने की खुशी कुछ भी मुझे छू नहीं पा रहे थी मैं उदास होकर खिर्की के बाहर देख रहे थी अचानक मैंने दिखा शेखर, वो स्टेशन में क्या कर रहा है वो हमारी खिर्की के सामने आकर माँ से बाते करने लगा कहने लगा कि वो अपने रिष्टेदार को स्टेशन पहुचाने आया था ये बत मुझे सच नहीं लगी फिर ट्रेन चूटी, धीरे धीरे प्लाटफॉर्म पीछे चूटने लगा शेखर प्लाटफॉर्म पर खड़ा मुझे देखता रहा अचानक मैंने महसूस किया कि मेरे मन में एक अजीब सी खुशी चा रही है युनिवर्सिटी के आखरी साल में अचानक बाबुची का देहान थो गया मा, बड़ी चाची और हम सब का बोज बड़े भाया पर आ गया उसी समय भाया को मार्चिन रफिस में एक नौकरी मिल गई पूरे घर में जैसे खुशी के लहर दोड़ गई ये खाबर सुनकर मा के आखों में आशु भराए लेकिन वो कुछ भी बोल नहीं सकी पिता जी के देहान के बाद पहली बार हमारे घर में खुशिया आई थी मुझे इतनी खुशी महसुस हो रहे थी कि लग रहा था कि उट्टी हुई जाकर ये बाद शेकर को बता दूँ तब मैं नियमित रूप से शेकर से मिलती थी कॉफी हाउस में शेकर अपने मामा के घर रहता था वो पड़ाई में बहुत होशियार था उनकी बिध्वा मा छोटे छोटे भाई वहन उसी के भरोसे दिन काट रहे थे कि कब उसे नौकरी मिलेगी और वो परिवार को सहारा देगा उस दिन मैं ज़रा जल्दी ही पहुँच गई कॉफी हाउस में खुशी की खबर देनी थी ना इसलिए थोड़ा सजजच की गई थी सजने पर मैं काफी अच्छी दिखती थी शेखर की पसंद की बड़ी सी बिंदी भी लगाई थी शेखर था का हारा अपनी ट्यूशन खतम करके आप पहुचा कॉफी हाउस में आकर मुझे थोड़ी देर गौर से दिखा फिर बोला क्या बात है इतना श्रिंगार क्यूँ घरवालोंने शादी तै कर दी क्या मुझे शेखर थोड़ा बदला बदला सा लगा उस दिन ऐसी कटिन बाते वो कभी नहीं बोलता था मैं हसके बोली भाईया को ना मार्चिंट आफिस का वो नौकरी मिल गई है सुनके वो थोड़ी दे चुप रहा फिर हसके बोला चलो अच्छा है तुम लोग के चिंता दूर होई उसके बात वो चुपचाप बैठा रहा मैं धीरे से बोली अब देखना तुमको भी न एक नौकरी मिल जाएगी फिर हम लोग एक छोट असा घर किराय पर लेंगे तुम्हारे माँ भाई बहन सब को लियाएंगे यहाँ वो मेरी तरफ अजीब ढंक से देखता रहा कुछ बोलना चा रहा था लेकिन अंप में कुछ भी नहीं बोला सिर्फ बोला मैं चलता हूँ उसके बाद बहुत दिन बीट गए मैं अपनी परिक्षा में वैस थी यूनिवर्सिरी का इलाका ओस्टर और अजीबो गरिफ स्लोगन से भर गया था इन क्लाब जिन्दाबाद के नारे गली-गली में गूंज रहे थे चोटी-मोटी बंबारी, भड़काओ भाशन तोड़-फोड, आम बाते बन गई थी हमारी मुलाकात भी धीरे-धीरे कम होती जा रही थी एक दिन वो मुझसे मिलने कॉफी हाउज में आने वाला था लेकिन उसके बदले आया उसका एक दोस्त विरेन साथ में एक चिठी लेकर चोरो की तरह चुपके से मैंने चिठी खोलके देखी उसमें कुछ लिखा था नौट बंगल जा रहा हूँ कब वापस आऊंगा पता नहीं ये रस्ता तुम्हारे लिए नहीं है बहुत खत्रा है इस रस्ते में अगर हो सके तो मेरा इंतजार करना नहीं तो भूल जाना मुझे चिठी को पढ़ने के बाद उसको जला दिना अपने आपको समाल के बहुत मुश्किल से घर आई थी उस दिन मौले में एक अजीब से सन्नाटा चाया हुआ था घर पहुँचे तो पता चला कि शेखर के मामा के घर पुलीस आई थी वो मिला नहीं इसलिए उसके भाई को उठा के ले गई माने कहा इतने शाल हमारे पढ़ोस में रहा हमें कुछ पता भी नहीं चला अच्छा मधू तुझे मारूम था क्या वो नक्सारियों के साथ जुड़ा हुआ था मैं चुप रही कैसे बोलू कि मुझे भी आज ही पता चला आज ही इस घटना के एक महिने का अंदर ही भाईया ने मेरी शादी तैकर दी लड़का स्कूल मास्टर उन्हें दहेज नहीं चाहिए मैंने मा की तरफ देखा मुझे आगे पढ़ाय करनी थी मुझे अपने पैरों में खड़ा हुना था बड़ी चाची ने कहा अच्छे घर अच्छे लोग और दहेज भी नहीं चाहिए और क्या चाहिए तुम लोगों को मुझे समझ में आ गया था कितनी भी सुन्दर और पड़ी लिखी क्यों नहूं मेरा मोल पैसो से ही नापा जाएगा और दहेज ना मांगने वाले लोग तो मुश्किल से मिलते हैं ऐसे प्रस्ताव कोई ठुकराता है भला मेरे दादा जी के खंडर सी हवेली में मेरी शादी की शेहनाई गोंजुठी पिछली एक महिने में मैं शेकर के साथ मिलने की बहुत सारी नाकाम कुशिशे कर चुकी थी और क्या करूँ उसने मुझे सवालने का मौका ही नहीं दिया मैं लड़ो तो किस बल पर बहुत सारा अभिमान और नाराज की अपने मन में लिए शादी के मंड़ में जा पहुची मैं शादी के वक्त मैंने ठीक से देखा भी नहीं अपने पती को जब विदाई का वक्त आया फूलों से सजी हुई गाड़ी खड़ी थी दरवाजे पर मैं अपने किताबों को ले जाना चाहती थी मुझे मालूम था मेरी शादी की सौगात में किताबों की जगा नहीं होगी मा बड़ी चाची सब लोग चिल्ला उठे क्या कह रही है मादू क्या करेगे तू इस कच्रे का तभी एक आवाज मुझे सुनाए दी ले जाने दीजिये न उस घर में वो नहीं है उसका समय कैसे बितेगा और आगे पढ़ना चाहे तो ये किताबे काम में भी तो आएगी तभी पहली बार मैंने अपने पती को ठीक तरह से देखा मुझे लगा कि किसी ने मेरे घाओं पर मरहम लगा दिया एक अजनभी ने मेरा दिल जीत लिया लगा कोई मिल गया जिस पे मैं भरोसा कर सकती हूं मैं धीरे से जाके गाड़ी में बैट गई और शुरू हुआ मेरा नहीं नहीं हम दोनों की जिन्दगी का सफर शादी की दस साल बाद हमने एक छोटा सा घर खरीदा समय के साथ अपने आपको बदल लिया था मैंने मधू अब बन गई थी मिसिस चैटर जी हमारे महलने के दुरगापुजा में हम सब लोग हिस्सा लेते थे मुट्टी लाने से लेकर सामान खरीदना प्रशाद बाटना हर काम में हम लोग पूरे उत्सा के साथ भाग लेते थे एक बहुत बड़े परिवार की तरह मुझे मायके की याद आ जाती थी लेकिन मेरी बेटी तितली को ये सब अच्छा नहीं लगता था तितली बेटा उठ जाओ पूजा में जाना है ना गार्टी खतम हो जाएगी चल बेटा उठ जा उमा फ्रिलेक्स करने दो ना प्लीज अं ये सब फूजा वगएड़ा मुझे फैसिनेट नहीं करती फ्लीज मुझे तोड़ा सोने दो मा प्लीज कम्रे को कितना गंदा करके रखा है डिवार भरी होई है तज़वीरों से सारा बिस्तर भरा हुआ है कैसेट से क्या सब नाम एबा बॉनियम जिन्दगी मैं नहीं सुनाई सब नाम बहुत शौक से बेटी को हमने कॉन्वेंट स्कूल में भेजा था शुरू से ही तितली पड़ाएं में बहुत अच्छी थी जब पेरेंटीचर मीटिंग में प्रिंसिपल मैडम बोलती थी तब मेरा और मेरा पती का सर गर्व से मुच्छा हो जाता था तितली लड़की बहुत अच्छी थी पड़ाई में अच्छी सुआभी मानी आग्या कारी लेकन रिदा इसे भारतिया नहीं बन सकी अपनी भाषा अपनी संस्क्रिती कुछ भी उसे अच्छा नहीं लगता था इसलिए ग्रैजुएशन के बाद जब उसने अमरिका के एनरवर उनिवेसिटी में स्कॉलर्शिप के लिए आवेदन किया तब मुझे आश्चर नहीं हुआ उसके पिताजी बहुत खुश थे बोलते थे हमारी बेटी शिक्षा के लिए विदेश जा रही है हमें उसका साथ देना चाहिए शायद उनके मन में ये आस्थी पढ़ाई के बाद बेटी वापिस हमारे पास आ जाएगी अपना पासपोर्ट उसने बनवा करी रखा था पिताजी को लेके वीज़ा बनवाना टिकिट के बंदोबस सब कर लिया उसने आसो चुपा के उसका सुटकेस पैक कर दिया मैंने शायद आखरी बार फिर जाजावर पंची के तरह उड़ गई मेरी बेटी हम दोनों एएरपुट में खड़े हाथ ही लाते रहे पुरा एक साल बीद गया पुरा एक साल बीद गया दुर का पुजा आई तितली जाने के बाद पहली पुजा कुछ भी अच्छा नहीं लग रहा था चारू तरफ एक अजीब सा सन्नाटा चारू तरफ एक अजीब सा खाली पर महसूस हो रहा था मन ही मन मैंने मा दुर्गा से कहा मैं तो मा मेंका से भी आभागिन हूँ आप तो फिर भी साल में एक बार आती है मा और मेरी बेटी सिंदूर खेलने के बाद बहुत थकके दो काप चाहे लेके हॉल में जा बैठे हम दोनों अचानक तेलीफोन का लंबा रिंग लॉंग डिस्टेंस कॉल जल्दी जाके फोन उठाया हैलो उदर से आवाज आई हलो मा दिद्ली की आवास थी हलो can you hear me कैसी हो बेटा मा I am fine I am just fine happy poojo and super bejoye to you and baba पाई लागू miss you so much both of you love you मा love you a lot हाँ दिद्ली तुसे कितनी बादे खंडी थी मा कितनी बादे खंडी धंड की मौसम में मुझे आजकल थोड़ा सावदान रहना पड़ता है आजकल धंड जल्दी लग जाती है तबियत ठीक नहीं रहती पिछले साल तो तब यत इतनी खराब हुई थी कि कुछ दिन आई सियू में भी रहना पड़ा बीमारे इतनी बड़ी थी इसलिए तो ठिद्ली को भाग के आना पड़ा था कलकत्ता इतने हैं दिनों के बाद आखरी बार वो कलकत्ता आई थी उनके चले जाने के बाद क्रिस को लेकर क्रिस, क्रिस्टोफर हॉकली मेरा दामाद जिस यूनिवर्सिटी में पढ़ने गई थी तितली वह ही क्रिस के साथ मुलाकात हुई थी बीदेश में ही शाधी करी थी दोनोंने उनको बहुत बुरा लगा था मैं इतनी दुखी नहीं थी ऐसा ही कुछ होने वाला है लगा ही था मुझे उनकी शाधी के दू साल बाद वेरोनिका का जनम हुआ तितली ने कहा वेरोनिका नहीं है ममी वेरोनिका तिटली ने प्लेन का टिकिट भेजा था हम गए मिशिगन में उनके घर रिसको इंडियन खाना बहुत पसंद था एक वार मैंने खाना खाने के बाद उसको मिठा पान खाने के लिए दिया था उसने अंदर के मसाला खा लिया और पान के पत्य को फेग दिया सब कुछ ठीक ठाक ही चल रहा था गर्वरी शुरू हुई तिटली और उसके पिताजी के बीच तिटली का अमरिकान बन जाने की कोशिश उसके पिताजी को एकदाम पसंद नहीं थी चार महिने बाद अचानक एक दिन वो अपना सामान बाढ़ने लगे मुझसे बोले अगर बेबिसिटिंग के लिए रहना चाती हो तो रह जाओ मैं कलकता वापिस जाना चाता हूँ नतीजन मुझे भी वापिस आना पड़ा दिटली को बहुत बुरा लगा था बाबा अब बेकार में सेंटिमेंटल हो रहे हैं और हमारे लिए बार बार इंडिया आना मुश्किल है आही भी नहीं कभी वो पोती कितनी बड़ी हुई ये बात उनके चिठी से या फोटो से पता चलती थी हमें लेकिन बाब और बेटी कोई भी आने की बात नहीं करते थे लेकिन पेरे पती अंदर ही अंदर घुट रहे थे उनकी इस घुटन की मुझे भनक तक नहीं लगी थी जब पता चला था बहुत देर हो चुकी थी एक दिन अचानक हमारे प्यारे शानते कुझ में मैं अखेली रहेगी विलकुल अखेली लेकिन और ज्यादा दिन मुझे अखेली रहना नहीं पड़ेगा दिद्ली उस बार आके एक वृता श्रम से बात करके गई थी स्टेट्स में नहीं आओगी मुझे मालूम है लेकिन यहाँ तुम अकेली रहोगी तो मुझे वहाँ अटेंशन होती है मुमा प्लीज दू मिया फेवर यह ओल्डेज होम का अम्बियंस बहुत अच्छा है 24 आर्स मेधिकल अटेंशन मिलेगा अगर ज़रूरत पड़ी तो उस होम से वो लो कल ही मुझे लेने आएंगे मतलब कल ही मुझे छोड़ के जाना पड़ेगा ये घर और पचास साल से सजाई हुई मेरी ग्रियस्ती आज रात को नीन नहीं आएगी कोई कॉलिंग बिल बजा रहा है क्या रग रहा है सबेरा हो गया लेकिन अभी तक अंधेरा है बाहर घड़ी में धाई बज रहे है रुको रुको दर्वाजा खोल रही हूँ आ रही हूँ बाबा आ रही हूँ दर्वाजा खोलते ही मुझे लगा एक जर्णा काल काल करते हुए मेरे उपर आगेरा मैं तो हैरान रहेगी थोड़ी दिर बाद जब मुझे सब समझ में आया तो मैंने उसे गले से लगा लिया तीन बड़े बड़े सूटकेस लेकर वो हॉल में आ बैठी फिर मैंने पूछा क्या बात है आप कैसे कलकत्ता में मैं इंडियन हिस्चु लेकर रिसूर्च कर रही हूँ यू नो सो आई सेट आप काम स्टे विट यू इन कोलकाटा मा और बाबर ने अब्जेक्शन किया था बटाइकेम अब मैं आपके पास ही रहूंगे टी डू मैं स्वीट हाट वे मेरे पास रहेंगी मतलब मुझे कहीं नहीं जाना पड़ेगा मैं और अखेली नहीं हूँ मेरे शान्ति कुछ में ओपर वाले से मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए मैं खुश हूँ मैं संपूर्ण हूँ मैं हूँ आत्मजा अभी आप ये नाठक सुन रहे थे नाठक का आलेक और स्वर अपरणा चौधरी का था और निर्देशक थे श्री कृष्ण केंद्री ये नाठक एकांश के लिए आकाश्वणी आगरा द्वरा तैयार ये नाठक आकाश्वणी के दिल्ली केंद्र से प्रसारित क्या गया प्रसारित क्या गया